Hi everyone, welcome back to my channel. आज के एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे कनाडा में रहने के कितने खर्चा होता है महीने का और आपकी कितनी इनकम होती है। तो ये हम बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे सारे items, monthly expenses, monthly income आपकी कितनी बन सकती है और आप कितना saving कर सकते हैं। तो चलें डिटेल में डिस्कस करते हैं।
तो चलें कैलकुलेट करते हैं इनकम एक्सपेंसेस क्या होते हैं। तो सबसे पहले इनकम से स्टार्ट करते हैं। अब इनकम जो मैंने रखी है वो on average fifty five thousand dollar per annum. तो यहाँ पर इतनी इनकम आपको मिल जाती है। अगर आपने मोर डिटेल देखना है तो इवन उबर अगर आप चला रहे हैं तो उबर की भी इनकम इतनी बन जाती है। मेरी एक वीडियो मैंने उबर पे करी है, मैं उसको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको ज़रूर चेक करिएगा, तो उसमें आपको पता चलेगा कैसे इतनी इनकम इससे ज़्यादा भी बन जाती है। तो लेट से एनुअल इनकम आपकी फिफ्टी फाइव थाउजेंड डॉलर्स है और घर में सिर्फ आप ही काम कर रहे हैं, आपकी वाइफ काम नहीं कर रही है, तो इसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं मंथली। सो अगर हम मंथली करते हैं, ट्वेल्व से डिवाइड कर दिया तो forty five thousand four thousand five hundred eighty three dollars आपकी मंथ की सैलरी हो गई। अब इसमें से डिडक्शंस भी होती हैं जो किसी को पसंद नहीं है ऑब्वियसली, तो इसमें आपका इनकम टैक्स कटेगा, ई आई आपका डिडक्ट होगा, आपका पेंशन प्लान डिडक्ट होगा, तो रफली आपका जो है ये one thousand two fifty eight dollars आपके मंथली डिडक्ट होंगे आपकी monthly income में से। जो monthly income है ना, ये ग्रॉस थी, इसमें से टैक्स डिडक्ट और ये सारी चीजें डिडक्ट होंगी। तो इसे माइनस कर लें तो आपकी नेट इनकम आ जाएगी three thousand three hundred twenty five dollars. अच्छा, Canada is the social welfare state. यहाँ पे जो है जो लोग रहते हैं, गवर्नमेंट उनका ख्याल रखती है। तो अगर आप आ रहे हैं, ऑन एवरेज मैंने रखा कि आप पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश कहीं से भी आप आ रहे हैं, तो लेट से आप हैं, आपकी वाइफ है और आपके साथ दो किड्स हैं, तो गवर्नमेंट सपोर्ट जो आपको मिलेगी वो बच्चों की उस पर मिलती है और आपकी सैलरी पे। तो लेट से रफली आपको fifteen hundred fifty dollar per month government से मिलेंगे। इसमें आपका जो होते हैं चाइल्ड केयर बेनिफिट्स होते हैं, टैक्स होते हैं, आपके जी जीएसटी रिफंड होते हैं, तो मिला सब मिला के आपको fifteen hundred fifty dollars per month आपको गवर्नमेंट की तरफ से मिलेंगे। तो अगर आप ये सब ऐड कर लें तो आपकी monthly income जो आपके अकाउंट में पैसे आएंगे वो होंगे four thousand eight hundred and seventy five dollars. अब ये ज़्यादा है कम है, आ, ये कैसा पता चलेगा हमें? तो चलते हैं एक्सपेंसेस की तरफ। तो monthly expenses हम देखते हैं सबसे पहले। अब जो एक्सपेंसेस में मैंने किया है वो मैंने बहुत ही रियल आपको मैं जो वैल्यूज ली हैं, बहुत ही रियल 2023 की, बल्कि इसी मंथ की सारी वैल्यूज मैं आपको बता रहा हूँ। तो बहुत ही एक्यूरेट, क्लोज टू एक्यूरेट आपका डेटा होगा ये। तो रेंट सबसे बड़ा रेंट होता है आपका एक्सपेंस रेंट में। अच्छा, रेंट जो मैंने यहाँ पे एटीन हंड्रेड डॉलर लिखा है वो मैंने अज्यूम करा है कि आप ब्रैम्पटन में बेसमेंट ले रहे हैं two plus one. Two plus one का मतलब है दो बेडरूम और एक वन फुल बाथ। यही बेसमेंट अगर आप mississauga में लेंगे तो ये आपको थोड़ी ज़्यादा मिलेगी, twenty two hundred, twenty three hundred मिलेगी। अगर आप कहते हैं कि मैं कॉन्डो में रहना चाह रहा हूँ तो <clears throat> कॉन्डो का स्टार्टिंग पॉइंट जो होगा तकरीबन वो twenty five twenty four hundred Brampton में है। तो ज़्यादातर जो इमिग्रेंट्स आते हैं, अगर आपके पास इतनी सेविंग्स नहीं है तो वो रेंट्स आप बेसमेंट ही रेंट करते हैं और साल डेढ़ साल करने के बाद then they move on to condo या फिर बेसमेंट। तो आगे चलते हैं, तो रेंट 1800 ब्रैम्पटन का हमने अज्यूम करा। अब इलेक्ट्रिसिटी प्लस हाइड्रो आपका $200 पर मंथ आपका एक्सपेंस होगा। अच्छा, इसमें एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट नोट करिएगा आप कि बहुत सारी बेसमेंट जो होती हैं उसके अंदर जो प्राइस वो बताते हैं उसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी, हाइड्रो, वाटर सब इंक्लूडेड होता है। तो वो देखिएगा, वो फिर ऑब्वियसली ज़्यादा चार्ज भी करते हैं। जैसे मैं आपको ब्रैम्पटन में मैंने बहुत सारी रिव्यू करी बिफोर ये बनाने से पहले, तो कोई 2300 मांग रहा है, कोई 2400 मांग रहा है, लेकिन फिर वो सारे एक्सपेंसेस कवर करते हैं। तो ये चीज़ जरा सा आप देख लीजिएगा। रफली जो मैं आपको बता रहा हूँ महीने का आपका इलेक्ट्रिसिटी और हाइड्रो का खर्चा वो $200 से ज़्यादा नहीं हो सकता। $200 भी मैं आपको बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच करके बता रहा हूँ। तो जब भी आप बेसमेंट देख रहे हो तो ये बस दिमाग में रखना कि आप कितना पे कर रहे हो वहाँ पे। अनदर एक्सपेंस जो है इंटरनेट, टीवी। ऑब्वियसली जब आप यहाँ पर आते हैं तो नथिंग इज़ फॉर फ्री, यहाँ पे हर चीज़ के पैसे देने होते हैं। तो आप घर में आएंगे, आपको वाईफाई चाहिए, टीवी, क्योंकि ज़्यादातर टीवी स्मार्ट टीवी होते हैं, स्मार्ट टीवी के लिए आपको वाईफाई चाहिए। अच्छा, तो टी इंटरनेट का रॉजर्स का अदर कंपनीज का जो है कनेक्शन मिल जाता है, कुछ सौ डॉलर मंथली का होता है, तो वो आपका एक्सपेंस होगा। उसके बाद आप यहाँ पर आए तो ऑब्वियसली मोबाइल आपको चाहिए, मोबाइल सर्विस चाहिए, तो उसका एक्सपेंस तकरीबन फिफ्टी डॉलर्स होता है पर मंथ। ये रफली मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट एक्सपेंस जो होता है ये है ग्रोसरीज। Groceries Canada में अनफॉर्चुनेटली बहुत महंगी हुई हुई हैं। आपको मैं अपनी एक वीडियो एक और शेयर करूंगा जो मैंने Grocery Prices in Canada पे बनाई थी, अभी एक महीने पहले ही बनाई है, वो मैं शेयर करूंगा। अगेन रियल टाइम मैंने वहां पे कवरेज करी थी और आपको सारी प्राइसेस दिखेंगी। प्राइस को आपको कन्वर्ट करके भी मिलेंगी कि जो डॉलर यहाँ पर प्राइस है वो अगर कन्वर्ट करें उसको इंडिया और पाकिस्तानी करेंसी में तो कितने पैसे बन जाते हैं। तो ग्रोसरीज बहुत एक्सपेंसिव है, थाउजेंड डॉलर्स पर मंथ का आपका ईजिली बजट बन जाएगा। ये भी अगेन मैंने स्ट्रेच करके बनाया है, इसके अंदर ही रहेगा। आप, अगर आप बहुत ही लेविश किस्म का खर्चा करना चाह रहे हैं तो that different, लेकिन अगर आप एक नॉर्मल खर्चा रखें तो thousand is a good amount अगर आप शुरू में आ रहे हैं विद टू किड्स। फिर अगेन कार इंस्टॉलमेंट, आप आएंगे तो आपने कार लेनी है क्योंकि कार के बगैर यहाँ पे आप सर्वाइव नहीं कर सकते। ऑब्वियसली शुरू में आप बसेस पे जा सकते हैं सब, लेकिन मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि जब आप आएँ तो सबसे पहले गाड़ी ज़रूर लें, जैसी भी गाड़ी लें, आप नई गाड़ी लें पुरानी गाड़ी लें वो आपके ऊपर है। मैंने यहाँ पे नई गाड़ी रखी है और अगेन ये अगर आपको इसके बारे में थोड़ा सा और जानना है तो आप मेरी उबर पे जो मैंने वीडियो बनाई है उसको ज़रूर डिस्क्रिप्शन में चेक करिएगा। वहाँ पे मैंने बताया है कौन सी गाड़ी है जिसकी इंस्टॉलमेंट फोर हंड्रेड डॉलर बनेगी, बिल्कुल स्टार्टिंग है ये। और ये ये लीज का आपका रेट है क्योंकि आजकल इंटरेस्ट रेट भी बहुत हाई हुआ हुआ है, तो ये आपकी इंस्टॉलमेंट चार सौ डॉलर महीने की ज़रूर बनेगी या इससे कम, इतनी अराउंड बनेगी आपकी। कार फ्यूल आपका तकरीबन वन फिफ्टी डॉलर का मंथ का लग जाता है, तो ये एक्सपेंस फ्यूल का है। कार इंश्योरेंस अगेन सबसे बड़ा एक्सपेंस है। आ, क्योंकि आप नए होंगे तो आपके पास पूरा जी लाइसेंस नहीं होगा। जब आपके पास लाइसेंस नहीं होता जी और आपका नया एक्सपीरियंस होता है तो इंश्योरेंस रेट आपका बहुत हाई होता है। दूसरा, अगर आप ब्रैम्पटन में रह रहे हैं तो आपका एक्सपेंस बहुत ज़्यादा ही होगा, वहाँ पे इंश्योरेंस रेट ज़रा हाई है एक्सीडेंट्स की वजह से। मिसिसागा में भी कम नहीं है, लेकिन ब्रैम्पटन में बहुत हाई है। अगेन ये आप कार इंस्टॉलमेंट, कार फ्यूल और कार इंश्योरेंसेस के बारे में और लाइसेंसेस के बगैर बारे में अगर आपको समझना है तो मेरे ऊबर की वीडियो ज़रूर चेकआउट करिएगा, उसमें मैंने काफ़ी डिटेल में बात करी है। तो ये सारे मेजर एक्सपेंसेस हैं, monthly expenses जो मेजर हैं, छोटे मोटे तो और होते रहेंगे, लेकिन ये आपके हर महीने एक्सपेंस होगा। तो अगर आप इन सबको मिला लें तो फोर थाउजेंड डॉलर्स आपका महीने का एक्सपेंस ये होता है। अच्छा, इसके अलावा कुछ और भी एक्सपेंसेस होते हैं जिनको हम क्लासीफाई करते हैं अदर एक्सपेंसेस में, जो हर महीने तो नहीं होंगे, लेकिन आपको एवरेज आउट करना पड़ता है कि आ, साल में मैं कितना एक्सपेंस करता हूँ, अगर उसको मैं ट्वेल्व से डिवाइड करूँ तो कितना बनता है। तो इस तरह सबसे इंपॉर्टेंट आ जाता है आपका शॉपिंग एक्सपेंस। अब आप जब यहाँ पर आ रहे हैं तो आपको जैकेट्स लेनी होंगी, विंटर जैकेट्स, बच्चे स्कूल जाएंगे तो उनके लिए कपड़े चाहिए, आपको शूज़ चाहिए। तो on average for a family of four आपकी मिनिमम मंथ की जो शॉपिंग होती है वो वन फिफ्टी डॉलर के करीब होती है। इसी तरह आप जब यहाँ रह रहे हैं तो कभी आपका दिल भी चाहेगा कि ऑब्वियसली मैं बाहर से खाना खाऊं, बाहर से कुछ चखूं, क्योंकि हम आप जब कनाडा आते हैं तो आपका होता है मोर एंड मोर एक्सप्लोर करूं, तो डाइनिंग हो गया। इसी तरह किड्स, आपके जो बच्चे हैं वो काफ़ी स्पोर्ट्स में यहाँ पे काफ़ी प्रोग्राम्स होते हैं, तो मैंने दोनों का रखा है, डाइनिंग, किड्स, स्पोर्ट्स, या कहीं दावतों में आप जा रहे हैं आपको पैसे देने होते हैं, किसी की बर्थडे हो गई, कुछ भी हो गया, गिफ्ट हो गया, तो हंड्रेड डॉलर का खर्चा वो भी आप लगा लें महीने का अपने अदर एक्सपेंसेस में। तो ये सारे एक्सपेंसेस बन जाते हैं। आप देखते हैं हमारा क्या बनता है। तो एक्सपेक्टेड सेविंग्स मंथ की कितनी बन जाती है, तो इनकम जैसा कि आपने देखा यहाँ पे four thousand eight seventy five हमने अज्यूम करी थी। टोटल एक्सपेंसेस जो थे मंथ के, जो फिक्स्ड आपको मैं कहूँगा सॉर्ट ऑफ फिक्स एक्सपेंसेस हैं, uh, वो फोर थाउजेंड डॉलर्स हैं। अदर एक्सपेंसेस आपके टू फिफ्टी हैं, तो आपकी savings six hundred twenty five dollar per month बन जाती है। अच्छा, ये सेविंग्स जो है आपकी, ये अगर आपकी वाइफ भी वर्क कर रही है, आपका स्पाउस भी अगर वर्क कर रहे हैं, तो वो आप इजीली कर लें। अगर फिफ्टी फाइव थाउजेंड उनकी है तो डबल कर लें, थोड़ा सा आपका इंटरेस्ट और ये टैक्स जो है, सॉरी टैक्स रेट ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन बाकी जो बनाए वो आपकी सेविंग्स ही होंगी। तो ये मैंने थोड़ा सा आप लोगों को डिटेल में बताने के लिए मैंने चार्ट सामने रख दिया ताकि आप लोग सब देखें। नेक्स्ट वीडियोस में मैं इसी तरह इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूँगा। आपने, मैंने एक वीडियो अभी बनाई है Rent in Canada, वो टाउन हाउसेस पे करी है। नेक्स्ट वीडियो अभी मैं करूंगा कॉन्डोज वर्सेस बेसमेंट, उसमें भी ब्रैम्पटन, मिसिसागा और ये सब एरियाज कवर करूंगा। तो अगर आप लोगों को और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो मेरी वीडियोस ज़रूर देखिएगा, और, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है, और वीडियो को ज़रूर लाइक करिए अगर अच्छी लगी हो।